Accounting no problem मैं आपका स्वागत है मैं हूं आर्थी टेली प्राइम की इस वीडियो सीरीज के आज की अध्याय में हम आपको बताएंगे कि किसी भी ट्रांजिक्शन को देख कर कैसे पहचाने कि उसे टेली प्राइम में किस वाउचर में रिकॉर्ड करना है इसके पहले की दो वीडियो में हमने आपको सोर्स टॉक्यूमेंट्स और टेली में अकाउंटिंग वाउचर क्या है और उनके उप्योग के बारे में बताया था आज हम उसी आधार पर आगे प्रैक्टिस करने जा रहे हैं। हमने आपको Manual Accounting की प्रोसेस के बीच जर्नल के बारे में बताया था और वहां कुछ Transactions भी बताये थे। उनमें से कुछ Transactions और दूसरे कुछ और Transactions हम आपको यहां बता रहे हैं। और इन्हें देखकर आपको यह निर्ने करना है कि किस Transaction को किस वाउचर में रिकॉर्ड करेंगे। हम आपको एक-एक Transaction दिखाकर सोचने के लिए 10 सेकंड का समय देंगे। यदि आप सही निर्ने कर पाते हैं तो बहुत अच्छी बात है। नहीं तो हम तो आपको बताएंगे ही कि कौन सा Transaction किस वाउचर में रिकॉर्ड होगा। तो चलिए एक-एक करके Transaction देखते हैं। पहला Transaction है एक अप्रेल को हम व्यापार प्रारंभ करने के लिए एक लाख रुपए नकत पुझी यानि Capital लाए। अब आप सूचिए कि ये Transaction किस वाउचर में रिकॉर्ड होगा। चलिए अब हम आपको बताते हैं यहां पुझी के रूप में नकदी आई है। और जैसा कि हमने आपको बताया था कि नकद या बैंक के माध्यम से कोई भी प्राप्ती होती है। तो इस तरह के Transaction को Receipt Voucher में रिकॉर्ड किया जाता है। दूसरा Transaction, 5 April को हमने 20,000 रुपए State Bank of India में नकद जमा करके खाता खोला। अब आप सोचिए ये किस Voucher में जाएगा। अब हम आपको बताते हैं। इस Transaction में नकद रुपए Bank में जमा किये गए हैं। और जैसा कि हमने आपको बताया था Cash Account से Bank Account में या Bank Account से Cash Account में रुपए आता या जाता है। तो इस तरह की Transaction को Contra Voucher में रिकॉर्ड किया जाता है। अगले Transaction है चैप्रेल को राम शर्मा को नकद 2,000 रुपए उधार दिये। यहां हमने राम शर्मा को नकद रुपए दिया है और जैसा कि हमने आपको बताया था नकदी या Bank के माध्यम से कोई भी payment किया जाता है तो इस तरह की Transaction को Payment Voucher में रिकॉर्ड किया जाता है। अगले Transaction है चैप्रेल को व्यापार के लिए 51,000 का माल नकद खरीदा। इस Transaction को दीखने से ही सपश्ट है कि खरीदी की गई है इसलिए इस Transaction को Purchase Voucher में रिकॉर्ड किया जाएगा। नेक्स Transaction चैप्रेल को हमनी जो माल खरीदा था उसका गाड़ी भाड़ा 100 रुपे नकद दिया। देखिए यहां नकद खुकतान किया गया है यानि इस Transaction को Payment Voucher में रिकॉर्ड किया जाएगा। अगला Transaction है हमने जो माल खरीदा था उसे 7 अप्रेल को 75,000 रुपे में नकद बेश दिया। इस Transaction को देखने से ही सपष्ट है कि माल को बेचा गया है इसलिए इस Transaction को Sales Voucher में रिकॉर्ड किया जाएगा। 10 अप्रेल को हमने State Bank of India का 23,000 रुपे का चेक देकर मोटर साइकल खरीदी। अब यहां पर मोटर साइकल खरीदने के लिए बैंक से भुक्तान किया गया है इसलिए इस Transaction को Payment Voucher में रिकॉर्ड किया जाएगा। अगला Transaction है एक मई को हमने मोहन को अप्रेल माह की तनख़ा 5000 रुपे स्टेट बैंक आफ इंडिया के चेक से दी। यहां हमने कर्मचारी की तनख़ा का भुक्तान बैंक से किया है इसलिए इस Transaction को Payment Voucher में रिकॉर्ड किया जाएगा। एक मई को हमने जो माल किसी व्यक्ति को अशूक ट्रेडर्स से दिलवाया था अशूक ट्रेडर्स से हमें उसका कमिशन पांच हजार रुपए चेक द्वारा प्राप्त हुआ जो हमने State Bank of India के खाते में डिपॉजिट किया। दिखिए यहां हमें चेक के माध्यम से कमिशन प्राप्त हुआ है मतलब हमें प्राप्ति हुई है। इसलिए इस ट्रांजेक्शन को रिसीट वाउचर में रिकॉर्ड किया जाएगा। एक मही को हमने सुपर मार्केट से 10,000 रुपए का माल उधार खरीदा। इस ट्रांजेक्शन को भी देखने से सपश्ट है कि खरीदी की गई है। इसलिए इस ट्रांजेक्शन को पर्चिस वाउचर में रिकॉर्ड किया जाएगा। नेक्स्ट ट्रांजेक्शन देखते हैं। तीन मही को हमने सुपर मार्केट से जो माल खरीदा था। उसे मोहन ट्रेडर्स को 15,000 रुपए में बेश दिया। यहां पर इस ट्रांजेक्शन को देखने से ही इस पश्ट है कि माल को बेचा गया है। इस लिए इस ट्रांजेक्शन को सेल्स वाउचर में रिकॉर्ड किया जाएगा। अगला ट्रांजेक्शन हमने 15,000 रुपए का जो माल मोहन ट्रेडर्स को बेचा था। वो खराब होने से मोहन ट्रेडर्स ने हमें 5 मई को वो माल वापस कर दिया। इस ट्रांजेक्शन को ध्यान से देखें तो हमने जो माल बेचा था, खराब होने से वो खरिदार्स ने वापस कर दिया। यानि ये सेल्स रिटन है। और जैसा कि हमने आपको बताया था कि सेल्स रिटन को हम क्रेडिट नोट वाउचर में रिकॉर्ड करेंगे। अगला ट्रांजेक्शन देख लेते हैं। आठ मई को आशा इंटर्प्राइजस से हमने 25,000 रुपए का फरनीचर उधार खरीदा। इस ट्रांजेक्शन में उधार फरनीचर खरीदा गया है, यानि खरीद तो हुई है, पर ये खरीद फिक्स्ट असेट्स की है। और जैसा कि हमने आपको पर्चेस वाउचर में समझाया था कि इस तरह की खरीद को हम पर्चेस वाउचर में रिकॉर्ड नहीं कर सकते। तो फिर इस ट्रांजेक्शन को कहा रिकॉर्ड करेंगे। हमने आपको जर्णल वाउचर में बताया था कि यदि कोई ऐसी वस्तु हम उधार खरीदते हैं जो बेचने के लिए नहीं है। यानि हम जिसका व्यापार नहीं करते हैं तो ऐसे ट्रांजेक्शन को जर्णल वाउचर में रिकॉर्ड करते हैं। अब ये फर्णीचर हमने उधार खरीदा था। यदि नकत खरीदा होता तो इस ट्रांजेक्शन को हम सीधे पेमेंट वाउचर में रिकॉर्ड करते। अब है अगला ट्रांजेक्शन 8 मई को मोहन ट्रेडर्स से हमें जो माल वापस आया है उसे हमने सुपर मार्केट से 10,000 रुपर में खरीदा था उस माल को हमने वापस सुपर मार्केट को भेज दिया यहां हमने जो माल सुपरमार्केट से खरीदा था वो उससे ही वापस कर दिया है यानि खरीदा हुआ माल वापस कर दिया है तो यह हुआ पर्चेस रिटन और जैसा कि हमने आपको बताया ही था कि purchase return को हम debit note voucher में record करते हैं Next transaction है 10 मही को हमने State Bank of India से चेक द्वारा 5000 रुपए नकद निकाले इस transaction में बैंक से नकद रुपया निकाला गया है और जैसा कि हम आपको बता चुके हैं cash account से bank account में या bank account से cash account में रुपया आता या जाता है तो इस तरह का transaction contra voucher में record किया जाता है आखिरी transaction देखते हैं हमें इशुक ट्रेडर से जो कमिशन का 5000 रुपए का चेक प्राप्त हुआ था वो 12 मही को bank से dishonor होकर यानि चेक बाउंस होकर वापसा दिया यहां इस transaction में चेक dishonor हो गया है अब आप सोचें कि इस transaction को हम कौन से accounting voucher में record कर सकते हैं ना तो यह payment है, ना receipt है, ना खरीद है और ना ही विक्र है तो यहां ध्यान दें हमने आपको बताया था कि ऐसे transaction जो किसी voucher में record नहीं हो पाते हैं उन्हें journal voucher में record किया जाता है तो यह transaction record होगा journal voucher में इस वीडियो में हमने transaction कैसे पहचानते हैं यह सीखा अगली वीडियो में हम आपको company features जिसकी shortcut की F11 है और configuration जिसकी shortcut की F12 है इनके बारे में बताएंगे इन दोनों के बारे में समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि टैली में काम करते समय हमें बार बार इनकी मदर लेना होती है और इसके बाद हम टैली प्राइम में transaction record करना शुरू करेंगे